आज हम लोग इस सेशन में यह चर्चा करेंगे कि आपको अगर कोई ब्रिक वर की क्वांटिटी दी गई हो तो उस क्वांटिटी में से हम ब्रिक्स, सेमेंट और सेंड अलग अलग कैसे निकालेंगे तो चलिए देखते हैं हमारे पास क्या है कि टेन मीटर क्यूब वालूम आफ ब्रिक वर्क है तो हम जानते हैं कि मॉडलर बिक्स का साइज विदाउट सेमेंट मार्टर कितना होता है 19 सेंटी मेटर इंटो 9 सेंटी मेटर और साइज ऑफ मॉडलर बिक्स बिद सेमेंट मार्टर क्या होता है 20 सेंटी मेटर इंटो 10 सेंटी मेटर इंटो 10 सेंटी मेटर तो अगर हमको नंबर आफ ब्रिक्स रिकायर निकालना हो तो क्या हो जाएगा quantity of brickwork divided by volume of brickwork with model हो जाएगा तो quantity of brickwork आपको दिया हुआ है 10 divided by 0.20 into 0.10 into 0.10 यह हमने 0.2 इसलिए किया है क्योंकि हमने इसको मीटर में convert किया है calculate करने में आ जाएगा आपका 5000 bricks आ जाएगा लेकिन 5000 bricks का volume without mortar क्या हो जाएगा बहुत असान है 5000 into 0.19 into 0.09 into 0.09 calculate करेंगे तो आपको आ जाएगा 7.7 meter थूँ आ जाएगा हमको क्या करना है quantity of mortar consume निकालना है तो कैसे निकालना पड़ेगा टोटल brick work की quantity निकाल लीजे उसमें और उसमें से जो actual quantity brick की जो आई है वो घटा दीजे तो आपको मार्डर कंजूम निकल आएगा तो brick work की quantity 10 थी टोटल जो हमने लिया था total brick work की quantity कितनी 10 थी लेकिन उसमें से brick की quantity क्या थी 7.7 थी इसको हमने घटा दिया तो आगया 2.3 मीटर क्यों आगया लेकिन क्या है यह यह compacted volume है आपको loose volume निकालना है तो loose volume निकालने के लिए 33 percent एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा और यह 33 परसंट एक्स्ट्रा कहां से आया है इसका मेरा अलग से वीडियो है आप इसको अगर देखेंगे तो आपको समझ में आ जाया तो कैसे करना है 2.3 इंटू 33 परसंट उसका एक्स्ट्रा होगा तो आ जायेगा आपका कितना होगा टोटल लूज वालूम आपका हो जायेगा 2.3 प्लस यह इसको जो देंगे 0.759 तो यह क्या जायेगा का 3.059 मीटर क्यूब आ जायेगा अब लेकिन सिमेंट्री पार निकालना है ब्रिक वर का तो कैसे निकालेंगे रिक्वाइड पार्ट डिवाइड ब्रिक वाइड पार्ट इंटू लूज वालूम तो रिक्वाइड पार्ट का कितना है एक है टोटल पार्ट कितना है six plus one यानी seven है लूज वालूम क्या है आपने निकालना था इंटू three point zero five nine खलिपेट करने पे आ जायेगा आपका 0.437 मीटर क्यूब आ जाएगा अब आपको नमबर आप बैक्स निकालना है तो क्या करना पड़ेगा रिक्वाइड सेमेंट कितना आया था और डिवाइड बई वालूम आफ वन बैक्समेंट तो रिक्वाइड सेमेंट की कॉंटिटी आपको थी 0.437 यह लिख दिया और वालूम आफ वन बैक्समेंट कितना था 0.035 कैल्कुलेट करेंगे तो आजाएगा आपका 12.49 बैक्स आजाएगा तो अगर आपको सेंड कितना लगना है निकालना है तो आपको 6 गुना है तो आपको क्या करना पड़ेगा यह क्वांटिटी जो आपने सेंड के निकाली है यह वली इसमें आप 6 से मल्टिप्लाई कर दीजाएगा आप मल्टिप्लाई कर देंगे तो आजाएगा 2.622 मीटर क्यूँ आजाएगा यह मीटर क्यूँ मैं अगर आप सेंड़ करना चाहते हैं तो इसमें आपको 35.315 से गुड़ा करना पड़ेगा तो 2.622 इंटू 35.315 आप गुड़ा करेंगे तो आजाएगा आपका 92.60CFT आजाएगा तो आसा करता हूँ आपको यह कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा और अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप कमेंट में जाकर आप हमसे पूछ सकते हैं और मेरा वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक जरूर करिए और जिन लोग ने अभी तक मेरे चैनल को सब्क्राइब नहीं किया गया तो वो चैनल को जरूर सब्क्राइब कर ले तो थैंक यू फार वाचिन नाए वीडियो फूर आज़ा हुआ हुआ है